दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UnityinDiversityinIndia। तो दोस्तों ये चैप्टर बहुत ही बड़ा है और शायद इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, तो इसलिए मैंने इसका एक शॉर्ट समरी बताया है। आप सिंपली इस समरी को पढ़ लें और उसके बाद बुक को एक बार लाइन बाय लाइन रिवाइज कर लेना, आपके लिए इनफ हो जाएगा। तो हम इसे स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों मैं आपके तेलंगाना बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस को कंप्लीट कर रहा हूं। जी हाँ, और पहले से ही मैंने बहुत सारे चैप्टर्स के ऊपर वीडियोस बना रखे हैं। अगर आपने दोस्तों उन सभी चैप्टर के वीडियोस को नहीं देखा तो सिंपली ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करें और सभी चैप्टर के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। वरना दोस्तों आप हमारे चैनल में भी जा सकते हैं, वहां आप जाकर प्लेलिस्ट चेक करें। और हाँ, आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि जब भी मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊँगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं UnityinDiversity। तो इस समरी का पहला लाइन है UnityinDiversity means oneness in diversities. तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है हमारे इंडिया में सभी चीज़ों का बहुत सारे वैराइटीज़ है, तो यहाँ पर इसी चीज़ की बात की गई है। वैराइटीज़ मतलब दोस्तों एक चीज़ों का बहुत सारे अलग से चॉइस होना। India is a best country providing this concept for many years. तो हमें यहाँ पर बताया गया है कि India one of the best country है इसे प्रोवाइड करने में, मीन्स कि इंडिया बेस्ट कंट्री है different types of varieties provide करने में। India is a country where it is very clear to see unity in diversity because people of many religion, race, culture and tradition live together without affecting each other's feeling and beliefs to their religion. तो यहाँ पर कहा गया है कि इंडिया एक बहुत ही बेहतरीन कंट्री है UnityinDiversity के लिए, क्योंकि यहाँ के जो लोग हैं ना बहुत ही डिफरेंट रिलीजन के हैं, डिफरेंट रेस के हैं। रेस मतलब दोस्तों कोई काला है, कोई गोरा है और कोई अलग रंग का है। Culture and tradition live together without affecting each other's feelings, means यहाँ डिफरेंट प्रकार के लोग रहते हैं लेकिन तब भी ये एक दूसरे को तकलीफ़ नहीं देते और सभी मिलजुल कर रहते हैं। अब मुझे नहीं पता कि ये कितना सच है कितना झूठ है, क्योंकि दोस्तों इंडिया में पूरा तो ऐसा नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आप मुझसे अग्री करेंगे। तो चलिए अब आगे पढ़ते हैं। UnityinDiversity focuses on the existence of unity even after lots of differences of cultural, social, physical, linguistic, religious, political, ideological, psychological etcetera. तो यहाँ पर कहा गया है दोस्तों कि जो असल में मीनिंग है ना UnityinDiversity, उसका मीनिंग यहाँ पर यह है कि लोगों के बीच में भेदभाव नहीं होना, कल्चरल को लेकर, सोशल, फिजिकल और जो जो चीज़ें यहाँ पर लिखा हुआ है, मीन्स ये सभी चीज़ है लेकिन तब भी जो लोग हैं ना वो मिलजुल कर रहते हैं। More number of diversities makes more complex unity, means जहाँ पर ज़्यादा चॉइस होगा या जहाँ पर ज़्यादा तरीके के यानी कि अलग-अलग टाइप्स के लोग रहते होंगे ना, वहाँ पर यूनिटी ज़्यादा होगा। ये यहाँ पर कहने का मतलब है। People in India are united in spite of the much diversity of races, religious, caste, sub caste, communities, language and dialects. तो यहाँ पर फिर से वही रिपीट हुआ है कि इंडिया में बहुत सारे डिफरेंट रेस, रिलीजियस, कास्ट के लोग हैं, लेकिन तब भी सब मिलजुल कर रहते हैं। इसलिए दोस्तों इंडिया को एक यूनाइटेड कंट्री कहा जाता है। People in India are highly spiritual and God fearing in nature, so they give respect to everyone's religion. तो यहाँ कहा गया है कि इंडिया में जो लोग हैं ना वो गॉड को बहुत मानते हैं और वो लोग स्पिरिचुअल्स एक्शन परफॉर्म करते हैं। स्पिरिचुअल एक्शंस मतलब दोस्तों कोई नमाज़ पढ़ता है, कोई पूजा करता है, वही सबको कहते हैं स्पिरिचुअल्स एक्शंस। और इंडिया में जितने भी लोग हैं ना वो दूसरे रिलीजन को बहुत ही रेस्पेक्ट देते हैं। तो दोस्तों यही था इस चैप्टर में जो कि मैंने आपको शॉर्ट कर कर समझाया। आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैं सभी चैप्टर को शॉर्ट कर कर समझाता हूँ। आपके सभी हेडिंग में दोस्तों तीन तीन चैप्टर है, तो उसमें से मैं दो को अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ और एक को शॉर्ट कर कर समझाता हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं एक टाइम में तीन वीडियो बनाता हूँ। जी हाँ, और बहुत प्रॉब्लम भी होता है। और आपके तेलंगाना बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस में बहुत सारे चैप्टर्स है, इतना चैप्टर इंडिया के किसी भी बोर्ड में नहीं है, तो और परेशानी होता है। कोई नहीं, मैं अपना बेस्ट ट्राई कर रहा हूँ। और हाँ दोस्तों, मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So go and subscribe that channel also. So will meet you with the next video very soon. Till then be gentle, be kind, be smart, take care.